देखिए हम पढ़ने वाले क्या residue classes पढ़ने वाले या बोली उसको question tering बोली तो residue classes और question tering दोने same होता है ठीक है तो इसका definition देखेंगे actually में यह होता क्या है और इससे related एक theorem है ठीक है तो इससे पहले हम fundamental theorem करवाए ना तो इसका use हुआ था ठीक है residue classes का use हुआ तो हम बता चुक होता है उसको ignore नहीं करना है ठीक है तो देखें actually में क्या residue classes होता है वह actually में क्या होता है जैसे आर को हमारा ring हुआ ठीक है और s जो होता हुआ हो क्या होता है हमारा sub rings भी होता है और यह हमारा kernel भी ideal है हमारा s जो हुआ हूआ है ideal हुआ अब ideal के लिए क्या होता है ideal को पता है न सब्गुरूप किस वो छो इस में ही हमारा सब्गुरूप होता है है सब्गुरूप और लेFFT आइडियल को खैडियल और पाप आ इस- इस- स आइस अचोराइपे हैं तो यह हमारा क्या एस सोथ N मैंनलते हैं कर दोब भाताले है थे हमारभ रैसिड्य कुरते हैं या फिक विस्टेंट रिंग बोलिए तो एसका जो एक्चलिव में जो कोसेट्स हुआ उसी को बोलेंगा और जो डिनेशन होता है किस तरी के से रिंग जो हमारा है आर बाई में हमारा s होगा this is equal to s plus a means हमारा s जो ideal हुए s और a जो हमारा r का element this is equal to a कहां है r का element है तो यह हमारा होता है तो यह हमारा होता है residue classes ठीक सुमझ में आया तो चलिए इसका proper definition देखते है residue classes का क्या होता है और इससे एक theorem है जो कि important theorem है वो theorem भी देखेंगे तो चलिए इसको सबसे पहले तो definition देखते है के residue classes का suppose r is an arbitrary ring ठीक है r जो है वो का arbitrary ring है and s is an idea इन किसे में ideal जो हमारा है in r में है ठीक है दिन co-sets of s in r are called क्या बोलेंगे इसको the residue classes और बो सकते है के question question ring ठीक है residue classes बोले है question ring बोले है question ring बोले है ठीक किसका of s in r में ठीक है s in r in r हो गया then the set of set of all residue classes is denoted by किस तरक से denote क्या जाता है तो r upon s this is equal to s plus a okay और यहां पर a जो है वो किसका element हो हमारा r का element है ठीक तो यह हमारा हो गया residue classes सब्सक्राइब है residue classes क्या होता है अब देखें इस से related a theorem है तो कि important theorem है ठीक पचलिए यह theorem को देखते हैं देखें यह हमारा theorem है theorem क्या है कि suppose r is a ring r हमारा ring है and as an ideal of r ठीक s जो है वो हमारा ideal है r ठीक r का तो देखें यह question ring का ही definition दे रहा है हमारा कि r हमारा ring हुआ as हमारा ideal हुआ of r का let f be a mapping from r to r dash पे अब दिखाना है देखें यहां पर बोला गया है कि f जो है वो mapping है कि इस पर r से लिखे r upon r dash पे इस तरह के से define है और a element का करेगा r का element रहेगा then हमें क्या दिखाना होगा कि f जो है is the homomorphism of r on to r dash पे f homomorphism है कि r on to r upon s means क्या हो गया कि ring जो homomorphism होगा वो किस पे हो जाएगा तो हमारा हो जाएगा question ring पे हो जाएगा ठीक है यह हमें homomorphism होगा तो यह हमें दिखाना होगा homomorphism दिखाने के लिए हम क्या करेंगे तो देखे a b दो element लेंगे किसका r का element लेंगा और किस तरह किसे दिखाएगे तो f of a plus b अगर आप लोग homomorphism fundamental theorem of homomorphism अगर आप लोग पढ़े होगे तो यह पता होगा कि f of a plus b a plus b इस तरीके से अगर यह हमारा इस तरीके से define है a हमारा यहां पर आएगा तो actually में यह जो जितने भी element होगे f के बाद जो element होगे यहां पर ठीक है तो यह हमारा s के बाद ही आएगा तो a plus b आजाएगा अगर हम f of a b लिए तो क्या हो जाएगा तो f plus यहां पर a b आजाएगा होगा न यह है fundamental theorem का last में हम proof करवाएं ठीक है last में actually में लिखा हुआ यह है ठीक तो हम लोग fundamental theorem जरूर से जरूर किजेगा ठीक है वो आता ही है ठीक अगर नहीं आया तो बहुत अच्छी बात है आया तो और भी अच्छी बात है ठीक तो यह होता है तो हमें दिखाना होगा homomorphism दिखाना होगा न तो यह दिखाएंगे और यह दिखाएंगे this is equal to यह किसके बराबर दिखाना होगा तो यह दिखाना होगा f of a plus f of b मिल distribute करना होगा ठीक और यह भी distribute करेंगे तो f of a और f of b इस तरीके से तो हमारे क्या हो जाएगा जो f हो homomorphism हो जाएगा of r unto r upon s पे हो जाएगा तो यह दिखाने के लिए हम क्या क्या करेंगे इसका process क्या क्या है तो सबसे पहले तो हमारे जो given रहता है तो हमारे क्या है given तो हमारे suppose r is your ring है as an ideal तो चलिए इसको proof परते है दिखें, लिखेंगे साबसे पहले consider consider the mapping mapping को ही consider कर ले तो consider the mapping किसका mapping जो होगा f कहां से? r से लेके कहां से? r upon s पे mapping यही ना, यह मारे mapping हो रहा है कहां से कहां तक? r से लेके r upon s तक हो रहा है such that such that क्या होगा f of a जो हमारा है तक सिर कसे दिया हूँ हमारा s plus a दिया हूँ for all a किसका element हो भी हमारा r का element है तो let हम मानते हैं क्या कि हमारा न даль treatment x जो है वह element किसका r-ka element मान लेते हैं ठीक है x मान की बनाते हैं तो क्या होता है let s plus x होगा be any any element of europa r- s का element s plus x, means actually s plus a, जो element होता हो, किसका इसलिए में r upon s का element होता है इसे भी just हम definition बताए न, ठीक है, question training का, तो उसमें कहता है, s plus a जो था हो, हुआ र upon s का element था ठीक, तो यहाँ पर कहा होता है s plus x जो होगा, वो किसका element हो जाएगा तो r upon s का element हो जाएगा और x जो हुआ, वह कहां का element हुआ तो यह हमारा r का element हुआ x प्लस x हो जा इस format में लेकर, तो This topic of a ने रहे हैं, तो क्या हुझा रहा है, जा रहा है, We have, क्या हो वज़ेगा, f of x f of x लेते हैं, ही होझा, प्लस खोए क्या होगा स्प्राइब क्या होग्त है एक्स हमारा एकस तरहिख से ऑसक्ति हम एक्स से जगह पर चाहिसे जग़े तो न०ि Setting चाहिसे, इसमें से घाल करेंगे तो हम एकस वाले दिखाते हैं ठीक समझ वाया है therefore there for the mapping mapping therefore the mapping F F Eich क्या हो जाएगा onto R पर S पे ठीक है आप देखिए अब दिखाना होगा क्या homomorphism दिखाना होगा homomorphism दिखाने के लिए तो X की जगा पर हम values स्वारे put करते जाएगे ठीक है means क्या है कि A plus B और हमारा A multiply with B देखिए अब हम लिखेंगे क्या है let A और B दो element है किसका R का element A B दो element है R का then तो हमारे पास क्या होगा तो F of A plus B ओके यहाँ पर हमारा X की जगा पर हम put करेंगे न हम सब values तो F of A plus B this is equal to the formation के हिसाब से क्या हो जाएगा यह हमारा formation के हिसाब से हो जाएगा इसका equal होता है तो हमारा F of A का equal प्लस यहाँ पर F of B का equal होता है होता है न जैसे कि हमारा F of A equal to S plus A था हमारा तो यह हमारा हो गया F of A हो गया यह equal हो जाएगा तो यह हमारा actually में देखे distribute हो गया and then also लिखे also बोसकता है कि F of A B होगा तो this is equal to S प्लस यहाँ पर A B हो जाएगा this is equal to क्या हो जाएगा और यहाँ पर S plus B होगा इस तरीके से fundamental theorem of homomorphism याद होगा तो वह बहुत easily कर लेगा कोई भी student ठीक देखे last dollar terms this is equal to अब यह जो हमारा terms होता है वह F of A this is F of B होता है तो यह भी हमारा distribute हो गया ठीक है तो distribute हो गया तो हम बोल सकते हैं क्या कि therefore यह हमारा F है वह क्या हो जाएगा यह हमारा हो जाएगा homomorphism F is of homomorphism homomorphism of R on two किस पर होगा R upon S पर हो जाएगा तो does को सकते है every quescent ring जो मारा है मिनस मारा है क्या हो है residue classes to quescent ring offering offering R is a homomorphism homomorphism of the ring the ring किसका हो जाएगा ring of the ring बोले ठीक है यह तो homomorphic image actually मैं क्या है कि homomorphic image यह है homomorphic the does every quescent ring offering R is a homomorphic image of the ring image of the ring ठीक है तो यह हमारा होता है complete theorem ठीक तो यह theorem समझ में आया fundamental theorem formomorphism बस उसी का थोड़ा से uses यहां पर uses नहीं उसी का type हो नहीं वहां पर भी same to same चैन्त है अगर वह वाला याद हो नहीं तो देखिए नहीं तो देखिए ना इसका जो condition दिया होता वहीं से तो हमारा आय रहा है x के जिगा पर हम a plus b value पूट करें नहीं तो यह हमारा क्या हो जाता है s plus a हो जाता है और s plus b भी हो जाता है ठीक है s plus यहां पर a होगा multiply है ना बीच में यह a plus b के पास multiply है तो यहां भी बीच में multiply हो जाएगा ठीक है s इसके साथ भी जाएगा और s इसके साथ भी जाएगा s हमारा ideal होता है ना तो इस तरीके से जाएगा ठीक है तो समझ में आया है तो प्लिस वीडियो को लाइक कर दें और सेयर कर दें ठीक है और चैनल को जरू सिस्क्राइब कर लें semester 5 और semester 6 के लिए semester 5-6 भी पढ़ाएगे ठीक है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में